ओम ज्ञानति मिरांधस्य ज्ञानांजन सलकाय चक्ख्युर्मिलित ये नकस्मै श्री गुरुवे नवा बुरंदाये तुलुषी देवी प्रियाये केशवस्य कृष्ण वर्थी प्रदेवी सत्य वति नवो नुवा हरे कृष्टन क्रिष्टन कृष्टन हरे हरे राम हरे राम राम हरे हरे हम मनिश्य हमारी हम जब पैदा होते हैं मा की पेट से नो मेने दस मेने रहके, हमरी अवस्ता ऐसे रहती है उस वक्त, जैसे की एक इनसान समंदर में, पानी में डूप गया हो, और आपना जिन्दे की बचाने के लिए, उसकी अवस्ता जैसे रहती होगी, जैसे द्रोपोदी की अवस्ता रही हो, कुरुस अवहा में, बस्त रहन की समय में, हमरी माण्य पैट में हम जब रहते हैं, ऐसे रिख time कभी हमारा सिर नीचे होता पैर पैर उपर और सिर ओपर पानी के अंदर मल भूत्र यह सब के अंदर हम रहते हैं और यह हमारा मनो भावना ऐसे रहती है я未至 यहां से बहहर निकाला जैसे मिया आँगा आपकी सरण में आऊंगा यही हमारी भावना रहती है लेकिन हम जब बहर आते हैं आपने देखा होगा बच्चा जब जैसे पैदा होता है वो बहुत जो से चिला के रोता है वो क्यूं कि माया जैसे आते हैं तो माया उसको माया उसके उपर हवी होता है ठीक है तो हम आके फिर माया में माया संसार में हमारा मेरा बेटा मेरा बेटी वो सब संसार में लगके हो जाते हैं और भगवान को भूल जाते हैं वह जो अबिपति की घड़ी था उसको बिलकुल भूल जाते हैं हम यसमें लग जातें हैं हम लेकिन उसी चीज़ से आपको भगवाल की सनवाने के लिए कोई हरी नाम ही एक चीज है जो उद्धार कर सकता है हरे क्रिष्ञा अफरे राम राम यह प्पैदा हूएं मा की पैट से कम से कम जहां तक याद आ रहा है दस बारा साल के क्रीम मां की घर में हम रहा क्यों रहे को उनके प्ता था वह जैसे वह हो जाएगे माया उनके उपर हभी हो जाएगी ठीक है तो वो पैदा नहीं हो रहे थे तो अंत में भगवान की कृपा और उसमें इन्वाल्मन ये रहा कि जिस वक्त सुब्दिव गोस्वामी पैदा उनको कमिट्मेंट करा गया कि जिस वक्त वो पैदा होंगे माया उस वक्त के लिए दूर रहे कि मतलब उनके उपर माया का प्रभाव नहीं रहेगा और वो पैदा हुए आपने देवा जैसे भी वो पैदा हुए कुछ सालों में जैसे बड़े हुए और वो घर छोड़के चलने लगे पैदा हुए और घर छोड़के चलने लगे बिना बस्तर में और ऐसे ही अवस्ता में तो पीता जी पीछे पीछे जा रहे थे ठीक है वो मेरा बेटा मेरा बेटा तो बोले तो बोले हाप कौन हो वो माया से वो प्रभाव में नहीं थे वो इसलिए वो संसार छोड़के चलने लगे और कितने बड़े उनकी मुख से भागवतम सुनने पकूल मिला परिखित महराज जो है ये है माया की ट्रवल था तो हरिनाम जो है ऐसा एक चीज है जो माया से आपको दूर लग सकता भगवान की सरण में लेने के लिए वही एक चीज है कल्यूग में तो यही कल्यूग में अप्रोन contrac हजार हजार सालों तपश्य करते थे कि तु मेरा नाम ले और मेरे सरण प्राप्ति तु मेरा नाम मतलब मेरा नाम ही मैं हूँ कलियूग में इतने भगवान ने देखा कल्यूग में बहुत इतना होगा लोगों के पास समय नहीं होगा तो कितनी आसान कर दी तुम नाम ले और मेरी सरण प्राप्ति कर इससे बढ़ करा और क्या हो सकती है और हम जो है जैसे भगवान की नाम लेगे हम ग्रैजूली जैसे हम स्कूल में प्राइमेरी में पढ़ते हैं फिर स्कूल में आते हैं हाई स्कूल में आते हैं फिर कॉलेज जाते हैं इनिवर्शिटी जाते हैं राइट जैसी मिल ले भगवान की नाम जैसे जैसे लेते टांता से ज्यादा से आपके अंदर से कलमस दूर होगे आपके अंदर जो आत्मा है उसके उपर म्हें थूर पड़ी हुई जो हमें दिखने ही रहे है भरवान क्या है और हम कौन है क्या है वो सब ग्रैज्विली साफ होता जाएगा जितना जितना आप ज्यादा करोगे उतना आगे बढ़ोगे आप और माया से दूर होते जाओगे और आपके बैराग्य भाव जो है वो आएगा बैराग्य भाव तब आएगा जब आप माया से हो गए ठीक है कि वह एक दूसरे से कनेक्शन है वह कहते हैं ना मसान बई रख्या ऑपना हम देखते हैं फिर उस मसान में जाते उसको जडलाते हैं फिर वो आप जैसे घर आते हैं आपकी भावना ऐसे रहती है यह क्या रखावा जिन्देगी में देखो कल जो इंसान था चला कि और वह जाते जाते उसकी ऐसे इस्तिति रहती उसके अंगुडी में कोई सोना पहना हुआ है कोई चैन पहना हुआ है कोई कुछ है वो सब कुछ निकाल देते हैं आया था कॉली और खाली हथ जा रहा तो जो है अपने अंदर जगरूत होता है वह रिनाम ही एक है आपको बेराग्या भाव में लाता है यह संसार में कुछ नहीं रखा हुआ है ठीक है जिम्मदारिया करो जैसे कमल कीचड में रहके भी पानी में रहके ही पानी से कीचड से दूर है भगवान को चड़ाते हो ठीक है तो हमारा भी भाव ऐसे रहना चाहिए cacau क्लों जिम्मदारिया अपत्र फीश्पॉंस्फिल्टी घर में रहो घर में रहके इसो करसकते हैं भगवान की नाम लो आप को जिम्मदारिया पालन करो और साथ सथ यह भी करो Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram.